यूसेटी इंडिया जामनगर की तरफ रुखर चुकी है सभी के लिए खास अंतिजाम पूरी तरह से विशेश विवस्था की गई है बड़ी हस्तियों में शुमार आमिर खान मिस्टर परफेक्शनिस भी पहुँच चुके हैं वहीं आनन महिंद्रा भी अपने परिवास समेथ यहाँ पर प्री वेडिंग सेरमनी में शामिल होने के लिए पहुचे अनन तंबानी और आधिका मर्चंड की प्री वेडिंग सेरमनी में शामिल होने के लिए फिर्म अभिनेता अक्षा कुमार भी जामनगर पहुँचे एरपोर्ट पर गर्बा और पारंपरिक लोग गीतों के साथ दुनिया भर से आ रहे महमानों का जामनगर की धर्ती पर बेहत खुबसूरती के साथ स्वागत किया जा रहा है स्वागत की तस्वीरे भी इस वक्त आपके सामने जामनगर पूरी तरह से सजा हुआ है सजधचकर तयार है खेल जगत के बॉलिबो जगत के बड़े बड़े कारुबार जगत की बड़ी हस्तिया शरकत कर रही है बहुत सी बड़ी हस्तिया इस वक्त जामनगर की जमी पर है और साथ ही बहुत सी हस्तियों का भी इंतिजार भी किया जा रहा है यानि अभी प्री वेडिंग सरिमनी को लेकर जो शुब घड़ी वाली तस्वीर सामने आईगी वो भी जल्द आप तक पहुंचेगी फिलाल जामनगर में इस वक्त सितारों का ये पूरा मेला लगा है क्योंकि हमबानी परिबार में इस वक्त सबसे बड़े जश्न का महौल है अनन्त और आधिका मर्चन की प्री वेडिंग सरिमनी को लेकर जहां तैयारियां पूरी वो चुकी है तो वहीं इंतजार है उस घड़ी का जब सब ही सितारे प्री वेडिंग सरिमनी में शामल होते हुए नजर आएंगे और देखे जश्न की ये सबसे खुबसूरा तस्वीरे भी आपके सामने मौजूद है प्री वेडिंग सरिमनी की ये तस्वीर जहां पर ग्लोबल महमान भी इस वक्त आपके सामने मौजूद है अनन्त राधिका मोचन की प्री वेडिंग समहरों में शामल होने के लिए सिर्फ हिंदुस्तान की ही बड़ी बड़ी हस्तिया नहीं बलके वांका ट्रॉम्प भी जामनगर पहुँची क्योंकि सबसे बड़ा एवेंट सबसे बड़ा जश्न का माहौल अमभानी परिवार के लिए इस खुशी में शामल होने के लिए News 8 in India exclusive तस्वीर के जरिए आपके सामने जहांबानी परिवार में जश्न का महौल और इसे जश्में शामिल होने के लिए देश विदेश की सबसे बड़ी हस्तियां पहुँची हुई है जामनगर की जमी पर शांदार तरीके से हर महमान का स्वागत किया जा रहा है विवस्थाएं पूरी तरह से हो चुकी है प्री वेडिंग सेरिमनी का कार्ड भी सामने आ चुका है चुकि प्यवत खुबसूरती के साथ अपने खास कारेकरमों को लिये हुआ है गुजरात का जामनगर और जामनगर क धरती इस वक्त रोशन है गुलजार है वजह है अनंतरादिका मोचन की प्री वेडिंग सेरिमनी जिसमें शामिल होने के लिए कईयारियां बहुत पहले शुरू हो चुकी थी इंतजार किया जा रहा था उन खास महमानों का और उन खास महमानों की जहलक के साथ यह तस्वीर भी इवांका ट्रॉम्प अलाकि इससे पहले भी हंदोस्तान आ चुकी है लेकिन यह मौका अंबानी परिवार के लिए बेहद खास है क्योंकि परिवार में एक नया सदस से जुडने जा रहा है अलाकि प्री वेडिंग सेरिमनी है और सोचे प्री वेडिंग सेरिमनी की इतन नहीं शांदार तस्वीरे सामने आ रही है जिसे देखकर हर कोई यह कह रहा है कि जल्दी उस शुब घड़ी का भी इंतिजार है जब राधिका मौचेंट अंबानी परिवार का सदस से यहां पर पूरी तरह से पुरे विदेवधान के साथ बनती नज़र आएंगी और भव भव समारो है भव इसले कहा जा रहा है क्योंकि जामनगर का कोई भी कोना इस वक्त जगमगाता हुआ ही नज़र आ रहा है हर कोने पर वो खुशी नज़र आ रही है सितारे चाहे खेल जगत के हो कारुबार जगत के हो विदेशी जमी के हो या फिर कारुबार जगत के क्यों हो हर एक सितारा इस वक्त अंबानी परिवार के जश्न के माहौल में अपना साथ देने के लिए आश्रवाद देने के लिए नए जोड़े पर खुशियां बसाने के लिए इस वक्त जामनगर की जमीन पर मौजूद है जहां पर एवांका ट्राम्प भी पहुँची हुई है आरंतरादिका मौचेंट की प्री वेडिंग सेरिमनी और इसी प्री वेडिंग सेरिमनी का जो सिलिब्रेशन है वो आप देखिए कितनी खुबसूरती के साथ कितने शांदार तरीके के साथ यहां पर उन हस्तियों के चेहरों के जरीए नजर आ रहा है जिनकी खुद एक जह आरंतरादिका की प्री वेडिंग सेरिमनी के सेलिब्रेशन में वो भी शामिल हो सके हैं अलाकि अभी कुछ और भी बड़ी हस्तियों है जिनका इंतजार यहां पर किया जा रहा है खास महमानों की यह पूरी फेहरिस्त धीरे धीरे सामने आ रही है एक एक तस्वीर भी आप का ट्रम भी जामनगर पहुंची और जब जामनगर वो पहुंची तो हर किसी की नगाहें भी टिक गई और भूटान के राजा देखे किस तरह से जामनगर यहां पर पहुंचे शामिल होने के लिए प्री वेडिंग सेरिमनी में शामिल होने के लिए तेश विदेश की वो ब सुरक्षा के लिहास से हूँ कई लियर्स की ये सुरक्षा है ताकि हर मेहमान की सुरक्षा का भी उनकी सुविधा के साथ साथ पूरा ध्यान रखा जा सके जामनगर की जमी इस वक्त सबसे सुरक्षत है सबसे खुबसूरत है चारो तरफ से रोशन है दिन में भी रोशनी की व बड़ी बड़ी हस्तियां फिर चाहे वो हिंदुस्तान की जमी से जुड़ी हो या फिर विश्वकी किसी भी कोने से जुड़ी बड़ी हस्ति हो इस भव्वे समहारों में अपना आशरवात देने के लिए इस भव्वे समहारों में शामिल होने के लिए पहुंची हुई हैं औ प्री वैडिंग सेर्मनी में शामिल होने के लिए इस सीलिबरेशन में शामिल होने Shap過來 के सबसे बड़े खुशी के पल में शर्कत करने के लिए पहुँची हुई है। तो इसी बीच भूटान के राजा भी जामनगर पहुंचे प्रीवेडिंग सेरिमनी को लेकर सेलिम्बरेशन के अब तस्वीरे भी धीरे-धीरे सामने आ रही है डॉनल्ड ट्रॉम्प की बेटी एवांका ट्रॉम्प भी यहां पर पहुंची हुई है भूटान के राजा भी और आधिका मर्चन की प्रीवेडिंग सेरिमनी में कई बड़ी-बड़ी हस्तियां देखिये किस तरह से शुमार कर रही है पहले से ही पहुंची हुई है और कुछ हस्तियां अभी शिर्कत भी कर रही है कुछ हस्तियों का भी आना बाकी भी है अमेरिकी राश्ट पती की भारते हैं लोग गीतों के साथ बहुत ही खुबसूरती के साथ देखिये स्वागत किया गया क्योंकि एवांका ट्राम्प, अनंत अबानी और आधिका मर्चन की प्रीवेडिंग सेरिमनी में शामिल होने के लिए खासतों से जाम नगर पहुंची हुई हैं ये दो तस्वीर यहां पर उनका स्वागत किया गया देखिये भारतिय परंपरा संस्कृती सब्भिता को हमेशा से अंबानी परिवार ने सर्वोपरी रखा है और यही वज़े है कि शादी में भारतिय परंपरा की जो चाप है वो दिखाई दे रही है प्री वेडिंग सेरिमनी है ये और श खास इंतजाम सख्त इंतजाम सिर्फ खास इंतजाम कहना गलत होगा सख्त इंतजाम भी किये गए हैं ताकि एक एक विशिश मेहमान की सुविधा का पूरा ख्याल यहां पर रखा जा सके और यही वज़ा है कि जो भारतिय परंपरा की जहलक ही नहीं बलकि पूरा वजूद जो है वो प्री वेडिंग सेरिमनी में नजर भी आ रहा है स्वागत के लिए लोगीत ढोलना गाड़े भारतिय परमपरा भारतिय संस्कृति और ये कोई पहली बार नहीं है अलाकि जब भी अमबानी परिवार खास मौकों पर भव्वे आयोजन करता है तो भारत की संस्कृति की विशेश जलक या फिर यू कहिए कि उस विशेश जलक के साथ पूरी चाप नजर आती है आती है